सिद्धी पेट नियोजुका और केंद्रम कोंडा मलेय गार्डेन लो रमचान पनगान पुरस करेंच कोनी कान कलांदचे सारू ये मेले हारिश राओ आज बोथ अच्छा प्रोग्राम तेलंगाना के हुकुमत के तरफ से हर जिले में हर शेहर में आज हो रहा है अपने चीफ मिनिस्टर चंदरशेकर राओ साब ये चाहता है कि वो हिंदू हो मुसल्मान हो इद के दिन नए कपड़े के सार अच्छी तरीके से इद बनाना चाहता है इस वास्ते चंदरशेकर राओ साब ने रमजान के दिन हमारे भाईयों को बहनों को आज कपड़ा नया कपड़ा दे रहे हैं कोई गर में अपने बुडे लोगों के लिए बच्चे कपड़ा नई बना रहे ईद के दिन लेकिन चंदर शेकरऄ साथ तो हर गर में हर बहन के लिए मां के लिए हर अदमी के लिए आज कपड़ा बिजवा रहे हैं पूरा तलेंगाना में तीन लाख लोगों को नया कपड़ा चंदर शेकरो साब रमजान के यीद के मुबारक में आज अपने लिए बेच रहा है हम सब साब के लिए दुआ करना चाहिए आज हुकुमत के तरफ से इफ्तार की दावत भी हर शहर में कर रहे हैं अपने सिधी पेट में भी जुम्मा के दिन 31 के दिन जुम्मा के दिन हुकुमत के तरफ से दावत इफ्तार भी हमारे मुसल्मान भाईयों के लिए हम बहनों के लिए देने वाला है आप सब भी आने के लिए तमाम हमारे भाईयों आप सब दावते इफ़तार पे आने के लिए भी मैं यहां से बोलना चाहता हूँ देखिए आज आपके बच्चों को बच्चीयों को पढ़ाने के लिए भी चंदरशेकर राउ साब ने 300 English Medium Residential School कोले है अपने सिटीपेट में भी बच्चेयों को एक स्कूल है बच्चों के लिए भी एक स्कूल है दुबाग में है गजवेल में है इधर हुसनाबाद में भी है मैं आप सबसे गुजारिश करना चाहता हूँ आप जरूर ये स्कूलों में आपके बच्चों को बच्चें को पढ़ाईए अभी गरीबी हटना है अच्छी पढ़ाई से ही हट सकता है वो लोग कुछ अच्छी पढ़ के डाक्टर या इंजिनीर या सरकारी दफ्तर में काम करे तो आपके गर में रोशनी आ जाएगी आप देखिए आज कल प्राइवेट स्कूलों में अजार रुपे फीस बनाके पढ़ाने के थाकत अपने पास नहीं है जो प्राइवेट स्कूल में पढ़ाई मिलता है वो यही पढ़ाई इंग्लीश मीडियम में कपड़ा देके खाना देके रोग पूरा गहने का इंतजाम करके नमाज भी सिखाते हुए आज अपने मैनाटी रेजिंशिल स्कूल में आपके बच्चों को बढ़ा रहा है तीन सव स्कूल कुले हैं वहाँ पर अभी भी तोड़ा सीट काली है मैं आप सबसे गुजारिश करना चाहता हूँ जरूर आपके बच्चियों को बच्चों को मैनाटी रेजिंशिल स्कूल उन्हें शिरीक करवाईए, उन लोगों को अच्छी पढ़ाई के लिए आप पूरी तरीके से ट्राई करना चाहिए, तोड़े लोग नहीं बेच रहे, बच्चों को बेच रहे, लेकिन बच्चीयों को नहीं बेच रहे, आज बच्ची भी पढ़ने का बहुत जरूरत है, उन्हें भी पढ़के नवकरी करे तो अच्छी तरीके से वो लोग जी सकते हैं, आप जानते हैं कितना मुश्किल आप उठाए, इस वास्ते बच्चीयों को भी जरूर आप पढ़ाना चाहिए, एक माह होते हुए, आप क्या मुश्किला उठाए, आप जानते हैं, मेरे से इसल आप जानते हैं मेरे से, इस वास्ते आप भी 150 बच्चीयों को स्कूल निकाले, 150 बच्चों को भी स्कूल निकाले, इस वास्ते आप लोग अगर से सिटी पेट में सीट फुल होगे, दुबाक में खालिये हैैं, शरीक कराईए, आदा गंडा रस्ता हैं, उसनाबाद मे काली है आदा गंडा रस्ता है गजवेल में है इस वास्ते कई पर भी सीट मिले जरूर आप शरीक करवा के आपके बच्चियों को बच्चों को अच्छा पढ़ाई के लिए उनके फ्यूचर के लिए एक अच्छी रस्ता दालना चाहिए